Hello everyone, welcome to English with JP sir. इस वीडियो में हम इन तीन वर्ड्स को डिस्कस करेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको इनके उच्चारण में और इनके यूज़ में प्रॉब्लम होती है, वो उनको गलत प्रोनाउंस करते हैं और एक दूसरे की जगह पे इन्हें इस्तेमाल कर देते हैं। तो इस वीडियो में क्रिस्टल क्लियर मैं आपको ये समझाऊंगा कि इनका उच्चारण क्या है और इनका करेक्ट यूज़ क्या है। कुछ एग्जाम्पल्स के माध्यम से मैं आपको इनमें डिफरेंस समझाऊंगा कि इनके यूज़ में क्या डिफरेंस है और इनका करेक्ट यूज़ क्या है। सो let's start. और सबसे पहले आप इनके उच्चारण में डिफरेंस समझिए। तो जो सबसे पहला वर्ड है ये है ACCEPT. तो ध्यान रखना A double C E P T, इसमें ACCEPT जो कैट का ए साउंड आता है वही यहाँ पे आएगा ACCEPT. सेकंड है EXCEPT. देखो पहले और दूसरे का जो दूसरा सिलेबल है दोनों में सेप्ट सेप्ट है, लेकिन जो पहला सिलेबल है उसमें पहले में एक और दूसरे में इक, ये ध्यान रखना, ठीक है, ACCEPT EXCEPT. और जो तीसरा है ये रिलेटिवली इजी है क्योंकि इसका दूसरा सिलेबल एकदम डिफरेंट है, यह है पैक्ट, तो ये हो जाएगा एक्सपेक्ट। ये इसका जो ए है ये बड़ी ए का साउंड नहीं है, इसमें ए और हल्का अ आप यूज़ कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा एक्सपेक्ट। Got it. सो अब इनके Meaning समझते हैं। तो सबसे पहले ACCEPT, ACCEPT का मतलब होता है स्वीकार करना, ये एक वर्ब है, इसकी सेकंड फॉर्म होती है एक्सेप्टेड और थर्ड फॉर्म भी एक्सेप्टेड, ठीक है। अच्छा, कुछ एग्जाम्पल समझते हैं। I did not accept his invitation, मैंने उसका आमंत्रण स्वीकार नहीं किया। Sonia accepted my proposal, Sonia ने मेरा प्रस्ताव स्वीकार किया। We do not accept cards, हम कार्ड स्वीकार नहीं करते हैं। We accept only cash, हम केवल कैश ही स्वीकार करते हैं। तो ACCEPT समझ आ गया, स्वीकार करना। अब सेकंड वर्ड है EXCEPT. EXCEPT एक प्रेपोजिशन है जिसका मतलब होता है इसके बिना या किसी को छोड़कर, not including, apart from. तो जब आप किसी चीज़ को छोड़ते हैं, बाकी चीज़ों को ले रहे हैं और एक पर्टिकुलर चीज़ को छोड़ रहे हैं, तो आप ACCEPT लगाते हैं। तो ध्यान रखना इसका Pronunciation EXCEPT है। अब देखो, everyone went picnic except Ravi, Ravi को छोड़कर हर कोई पिकनिक में गया। तो everyone went picnic except Ravi. I go to gym every day except Sunday, मैं हर रोज़ जिम जाता हूँ संडे को छोड़कर। तो यहाँ पे संडे को इंक्लूड नहीं कर रखा है, इसलिए EXCEPT संडे आया। I eat all kinds of vegetables except cauliflower and cabbage, मैं हर तरह की सब्जियां खाता हूँ केवल कॉलीफ्लावर और कैबेज को छोड़कर, ठीक है। तो समझ आ गया, किसी चीज़ को आप छोड़ रहे हैं तो उसमें आएगा EXCEPT, EXCEPT, ओके। अच्छा, and this we have expect. Expect जो है ये भी एक वर्ब है, second third form expected, expected, और इसका मतलब होता है उम्मीद करना। I did not expect this kind of behaviour from him, मैंने उससे इस तरह के बिहेवियर की उम्मीद नहीं की थी।
I was expecting 90 percent, मैं 90 प्रतिशत की उम्मीद करता कर रहा था, लेकिन मेरे 85 परसेंट आए, but I got 85 percent. As expected, जैसा कि उम्मीद थी, India won the match easily, Bharat आसानी से मैच जीत गया। गॉट इट। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मैं मिलता हूँ आपका अगले वीडियो में। आपको किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे अगर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं और आपको उस पर वीडियो मिल जाएगा। Till then take care, God bless you.